कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेन्ट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं नवंबर माह के करंट अफेयर्स पर। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड। अभी हाल ही में संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा पुरस्कारों की घोषणा की गई है। इन पुरस्कारों की सूची में हमारे प्रदेश के दो कलाकारों का नाम शामिल है। एक है पंडवानी गायिका तीजन बाई और दूसरी है लोक गायिका ममता चंद्राकर। देखिए, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड जो कि लोक कला, संगीत, साहित्य, नाटक, अभिनय आदि क्षेत्र में पुरस्कार प्रदान करता है। संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा अलग अलग श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान किया जाता है, लेकिन संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा प्रदान किया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड, जिसे आप लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के तौर पर भी इसे समझ सकते हैं। देखिए, जो तीजन बाई है, पंडवानी गायिका तीजन बाई, उसे संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है, संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड। जबकि जो लोक गायिका है ममता चंद्राकर, उन्हें संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। इस ईयर को याद रखिएगा, ठीक है। सम्मान जो है ये 2019 का है, प्रदान किया जा रहा है आपके वर्ष 2022 में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड पूछेगा तो तीजन बाई, संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 2019 पूछेगा तो ममता चंद्राकर, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? पंडवानी गायिका तीजन बाई को। संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 2019 से किन्हें सम्मानित किया गया? तो वो है आपकी लोक गायिका ममता चंद्राकर। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड बहुत बड़ा अवार्ड है, संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा प्रदान किया जाने वाला, ठीक है। अब तक अब तक देश में केवल 19 कलाकारों को ही ये संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जबकि जो संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड है ये 128 से अधिक कलाकारों को प्रदान किया जा चुका है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है आपके तीजन बाई का, ठीक। संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड तीजन बाई पंडवानी गायिका। जो तीजन बाई है, देखिए, जो पंडवानी जो है, पंडवानी की दो शैलियां होती है, एक है आपका वेदमती और दूसरा है कापालिक। तो जो तीजन बाई है ये कापालिक शैली की पंडवानी गायिका है, ठीक है। अगर इनकी हम अन्य उपलब्धियों की बात करें तो तीजन बाई के द्वारा जो है, तीजन बाई को जो है आपके पद्म विभूषण 2019 से सम्मानित किया गया है, पद्म भूषण 2003 से इन्हें सम्मानित किया गया है और पद्मश्री 1988 से इन्हें सम्मानित किया गया है। यानी कि पद्म पुरस्कार की तीनों श्रेणियों की पुरस्कार प्राप्त करता है तीजन बाई, ठीक है। पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, यानी कि पद्म पुरस्कार की तीनों सम्मान से ये सम्मानित है, तीनों आपके पुरस्कारों से सम्मानित है। ध्यान दीजिएगा, तीजन बाई को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया? 2019 में। पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? 2003 में। और पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया? 1988 में। ठीक है, इस वर्ष से भी प्रश्न आएंगे। ठीक, देखिए इसके अलावा अभी हाल ही में वर्ष 2022 में इन्हें Shri Sathya Sai Shakti woman of woman of excellence award 2022 से भी इन्हें सम्मानित किया गया है। तो इतना आपको तीजन बाई से रिलेटेड याद रखना है सारे फैक्ट। दूसरी है आपकी ममता चंद्राकर। ममता चंद्राकर जिन्हें संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है, ये 19 को याद रखिएगा। ठीक है, सम्मान भले 2000 आपका 22 में प्रदान किया जा रहा है, लेकिन ये संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड 2019 है। ठीक, ममता चंद्राकर लोक गायिका। वर्तमान में जो आपकी ममता चंद्राकर है ये इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की वर्तमान कुलपति है। ठीक है, तथा इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 2016 में। ये भी आपके पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित है। इनका भी आपको ईयर याद रखना है। इनका अगर हम एक्चुअली नाम की बात करें तो ये ममता चंद्राकर का वास्तविक नाम है मोक्षदा चंद्राकर। ठीक है, मोक्षदा चंद्राकर। हमारा प्रदेश का जो आपका राजकीय गीत है अरपा पैरी के धार महानदी है अपार, इसे गा करके ये काफी फेमस हुई, काफी प्रसिद्ध हुई। ठीक है, ये जो आपका अरपा पैरी का धार महानदी है अपार, ये हमारे प्रदेश का राजकीय गीत भी है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अरपा पैरी के धार महानदी है अपार, ये लिखा गया था नरेंद्र देव वर्मा के द्वारा। ठीक है, जिसे गा करके ममता चंद्राकर काफी फेमस हुई, काफी प्रसिद्ध हुई। ममता चंद्राकर को पद्मश्री पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया? वर्ष 2016 में। तीजन बाई को पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया? 1988 में। पद्म भूषण से 2003, पद्म विभूषण से 2019। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये सारे फैक्ट याद रखना है। Sangeet Natak Akademi fellowship award Teejan Bai, Sangeet Natak Akademi award 2019 Mamta Chandrakar. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार। ये वाद्य यंत्र की श्रेणी में प्रदान किया जाने वाला पुरस्कार है। ये पुरस्कार भी आपके संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा ही प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है हमारे प्रदेश के दो कलाकारों को, एक है आपके डॉक्टर प्रभाकर कश्यप और दूसरे है डॉक्टर दिवाकर कश्यप। प्रभाकर दिवाकर, ठीक है, दोनों भाई है, डॉक्टर प्रभाकर कश्यप और एक और एक है आपके डॉक्टर दिवाकर कश्यप, जिन्हें कश्यप बंधु के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? कश्यप बंधु के नाम से। ये जो वर्तमान में है, ये वर्तमान में आपके खैरागढ़ के निवासी है, साथ ही साथ खैरागढ़ विश्वविद्यालय में ये पढ़ाते भी है। ठीक है, खैरागढ़ विश्वविद्यालय में ये पढ़ाते भी है। ये हिंदुस्तानी वोकल संगीत से संबंधित है। ठीक है, इन्हें जो इन्हें जो पुरस्कार प्रदान किया गया है आपका उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा पुरस्कार 2022, ये इन्हें हिंदुस्तानी वोकल संगीत की श्रेणी में प्रदान किया गया है। ये बनारस घराने से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की है। ठीक है, संगीत के अलग अलग घराने होते हैं, जैसे हमारे प्रदेश में एक घराना है रायगढ़ घराना, तो वैसे ही संगीत के जो है अलग अलग घराने होते हैं। तो ये दोनों भाइयों ने आपके बनारस घराने से शिक्षा प्राप्त किया हुआ है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। डॉक्टर प्रभाकर कश्यप, डॉक्टर दिवाकर कश्यप, जिन्हें कश्यप बंधुओं के नाम से जाना जाता है, ये खैरागढ़ के निवासी है, खैरागढ़ विश्वविद्यालय में ये पढ़ाते भी है, हिंदुस्तानी वोकल संगीत से ये संबंधित है, बनारस घराने से इन्होंने शिक्षा ग्रहण की। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मातृत्व मृत्यु दर। मातृत्व मृत्यु दर क्या होता है? प्रति लाख माताओं में, ठीक है, प्रसव के दौरान यानी कि डिलीवरी के समय, प्रसव के दौरान प्रति लाख माताओं में मृत माताओं की संख्या मातृत्व मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, प्रसव के दौरान यानी कि जो गर्भवती जो माताएं हैं वो बच्चों को जन्म देते समय, बच्चों को जन्म देते समय जितनी माताओं का निधन हो जाता है वो मा, वो आपका मातृत्व मृत्यु दर के अंतर्गत काउंट होता है। इसकी जो गणना है ये प्रति लाख में की जाती है। ठीक है, माताओं की मृत्यु के बहुत सारे कारण हैं। एक है आपका संस्थागत प्रसव के स्थान पे जो घरेलू प्रसव कराती है महिलाएं, यानी कि हॉस्पिटलों में प्रसव ना करा करके घरों में डिलीवरी, यानी कि दाई के माध्यम से जो डिलीवरी कराती है, उन्हें उचित चिकित्सकीय सुविधाएं उन्हें मुहैया नहीं हो पाती। ये जो है मुख्य कारण है आपके मातृत्व मृत्यु दर का। ठीक है, तो मातृत्व मृत्यु दर क्या होता है? प्रसव के दौरान प्रति लाख माताओं में मृत माताओं की संख्या, यह कहलाता है आपका मातृत्व मृत्यु दर। देखिए, अभी हाल ही में एक नया रिपोर्ट जारी हुआ है। ठीक है, ये जो रिपोर्ट है ये रिपोर्ट 2018 से 20 तक का है। ठीक है, 2018 से 20 तक का है। इस 2018 से 20 तक के रिपोर्ट में देश के मातृत्व मृत्यु दर में गिरावट देखी गई है। यह है आपका 97, 103 से घट करके ये हो गया है आपका 97। भारत का मातृत्व मृत्यु दर है 2018-20 के लिए 97 यानी कि संतानवे। अगर हम बात करें कि किस राज्य का मातृत्व मृत्यु दर सर्वाधिक है तो वो है आपका असम। ठीक है, हमारे देश में सर्वाधिक मातृत्व मृत्यु दर वाला स्टेट राज्य कौन सा है? असम, जहां पर मातृत्व मृत्यु दर है एक सौ पंचानवे। प्रति लाख माताओं में से एक सौ पंचानवे माताओं की मृत्यु प्रसव के दौरान हो जाती है। ठीक, सेकंड नंबर पर है आपका मध्य प्रदेश, थर्ड नंबर पर है उत्तर प्रदेश, फोर्थ नंबर पर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ का जो मातृत्व मृत्यु दर है वो है आपका 137, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, इससे क्वेश्चन बनेगा। छत्तीसगढ़ का मातृत्व मृत्यु दर 2018-20 के लिए कितना है? वो है आपका, ये आकलित किया गया है 137, यानी कि छत्तीसगढ़ में प्रसव के दौरान प्रति लाख माताओं में से एक सौ सैंतीस माताओं की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, सबसे कम मातृत्व मृत्यु दर वाला राज्य कौन सा है पूछा जाए तो वो है आपका केरल। कौन सा है? केरल। जो हमारा भारत है, भारत में सबसे कम मातृत्व मृत्यु दर वाला राज्य है आपका केरल। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसमें से आपको छत्तीसगढ़ का याद रखना है। छत्तीसगढ़ का मातृत्व मृत्यु दर कितना है आपका 137।
अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ की स्थिति का कुछ अच्छी नहीं है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो टॉप फोर में गिनती हो रही है सर्वाधिक मातृत्व मृत्यु दर वाले राज्यों में। सबसे टॉप में है असम, सेकंड में है मध्य प्रदेश, थर्ड में है उत्तर प्रदेश और फोर्थ में है छत्तीसगढ़, सर्वाधिक मातृत्व मृत्यु दर वाले राज्यों की सूची में। ठीक है, और सबसे कम कहां पर है? केरल में। भारत का कितना है? 97। यूनाइटेड नेशन के द्वारा वर्ष 2003 सॉरी वर्ष 2030 तक देश के हर एक देश देश में हर एक लाख माताओं माताओं की मौत की संख्या जो है ये 70 तक लाने का लक्ष्य रखा गया है। यानी कि यूनाइटेड नेशन ने जो है देश में प्रति लाख माताओं में मृत माताओं की संख्या 70 तक लाने का उसने लक्ष्य निर्धारित किया है 2030 तक की स्थिति में। ठीक है, लेकिन ये होना संभव नजर नहीं आ रहा है क्योंकि ये आंकड़े बहुत धीरे धीरे कम हो रहे हैं। ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन के भी डाटा को याद रखिएगा कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो है मातृत्व मृत्यु दर 2030 तक कितने तक रहना अनुमानित है, तो वो है आपका 70। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका वजन त्योहार 2022। वजन त्योहार 2022 ये क्या है? देखिए, वजन त्योहार 2022 ये जारी किया जाता है या ये वजन त्योहार का आयोजन किया जाता है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा प्रतिवर्ष वजन त्योहार का आयोजन किया जाता है। वजन त्योहार का आयोजन आंगनवाड़ी केंद्रों में किया जाता है, जहां पे बच्चों का बच्चों के पोषण के स्तर की जांच की जाती है। ठीक है, देखिए इस वजन त्योहार 2022 में एक आंकड़ा सामने आया है जो कि है छत्तीसगढ़ का कुपोषण दर। छत्तीसगढ़ का कुपोषण दर 19.86 से घट करके हो गया है 17.76%। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में वर्तमान में कुपोषण दर कितना है। छत्तीसगढ़ में वर्तमान में कुपोषण दर है आपका 17.76% वजन त्योहार 2022 के आंकड़ों के अनुसार। ठीक है, जीरो से पांच वर्ष तक के बच्चों में कुपोषण का जो स्तर है वो कितना है, वो है आपका 17.76%, 17.76% कुपोषण का स्तर है हमारे छत्तीसगढ़ में। अगर हम बात करें कमी की तो हमारे प्रदेश में आपके पिछले वर्ष की तुलना में 2.1% की कमी दर्ज की गई है, यानी कि इससे आप इसे घटाएंगे तो यह आंकड़ा आपको प्राप्त होगा 2.1% की। हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। हमारे प्रदेश में सर्वाधिक कुपोषण दर वाला आपका जिला कौन सा है पूछा जाए तो वो है सुकमा, जहां पे 34.73%, 34.73% कुपोषण का स्तर है, जबकि न्यूनतम कुपोषण दर वाला आपका जिला है वो है मुंगेली, जहां पे आपका कुपोषण का स्तर है 10.04%। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। प्रश्न पूछा जाएगा वजन वजन त्योहार 2022 के आंकड़ों के आधार पर प्रदेश में कुपोषण का स्तर कितना है, 17.76%। कितने प्रतिशत की कमी दर्ज की गई पिछले वर्ष की तुलना में, तो 2.1% की। देखिए हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान की शुरुआत की गई थी आपके 2 अक्टूबर 2019 को। ये भी डेट इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है क्योंकि डेट से भी प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान की शुरुआत कब की गई थी? 2 अक्टूबर 2019 को, ठीक है। ये ये इसमें क्या किया जाता था? आंगनवाड़ी केंद्रों के माध्यम से बच्चों को पोषित आहार प्रदान किया जाता था, ठीक है। उन्हें जो है पोषण पोषण के लिए जो जो आवश्यक भोज्य पदार्थों के माध्यम से, भोज्य पदार्थों के माध्यम से, दवाइयों के माध्यम से उसमें उनमें जो है पोषण का पोषण का स्तर सुधार करने का प्रयास किया गया। इसके लिए जो है मुख्यमंत्री के द्वारा जो है मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान की शुरुआत की गई थी आपके 2 अक्टूबर 2019 से। ये डेट आपको याद रखना है। अगर हम बात करें राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण यानी कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 की रिपोर्ट की अगर हम बात करें, पिछले साल आया था ये रिपोर्ट, तो इसके आधार पर हमारे प्रदेश में जीरो से लेकर के पांच साल तक के बच्चों में कुपोषण का स्तर है 31.3%। कितना है? 31.3%। अब देखिए प्रश्न क्या पूछ रहा है उसे अच्छे से पढ़ करके अटेम्प्ट करना है। अगर बस बस प्रश्न पूछ रहा है कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण का स्तर कितना है, आपको आंसर लेना है 17.76%। प्रश्न पूछेगा राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 5, यानी कि आपको या डायरेक्ट पूछेगा NFHS 5 के अनुसार प्रदेश में कुपोषण का स्तर कितना अनुमानित है, तो वह है 31.3%। ठीक है। यह प्रश्न पूछेगा वजन त्योहार 2022 के आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में कुपोषण का स्तर कितना अनुमानित है, तो वो है 17.76%। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है उसे देख करके अटेम्प्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता। हाल ही में जो है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के अवसर पर यह आंकड़े जारी किए गए। हमारे छत्तीसगढ़ में प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो है एक व्यक्ति को एक दिन में दूध का जो उपभोग है वो है 159 ग्राम, यानी कि एक सौ उनसठ ग्राम दूध उपभोग किया जाता है एक व्यक्ति के द्वारा एक दिन में हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है। इस 159 ग्राम के साथ हमारा छत्तीसगढ़ देश में 18वें स्थान पर है। छत्तीसगढ़ देश में 18वें स्थान पर है। दे, देश के 36 राज्यों में से, देश के टोटल आपके 36 स्टेट में से हमारा छत्तीसगढ़ जो है आपके 18th पोजीशन पर है, यानी कि 18वें स्थान पर है, ठीक है। अगर हम बात करें प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता की, तो टॉप 5 स्टेट है आपके पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश। पंजाब जहां पर आपका प्रति व्यक्ति प्रतिदिन बारह 21 ग्राम दुग्ध का उपभोग किया जाता है। हरियाणा में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 1118 ग्राम दूध का उपभोग किया जाता है। राजस्थान में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 904 ग्राम। तो ऐसे ये सूची है। देखिए पंजाब हरियाणा जो आपका जो क्षेत्र है यहाँ पे आपके भैंसों का पालन, गाय का पालन सर्वाधिक होता है, तो इसलिए इस इन क्षेत्रों में दुग्ध की उपलब्धता भी, यानी कि प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दुग्ध का जो आपका उपभोग है वो भी सर्वाधिक होगा। अगर हम बात करें वर्ष 2019-20 के आंकड़े के आधार पर, तो हमारे देश के टॉप फाइव दुग्ध उत्पादक राज्य है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और आपका आंध्र प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और आपका आंध्र प्रदेश, ये आपके वर्ष 2019-20 में 2019-20 में हमारे प्रदेश के टॉप फाइव दुग्ध उत्पादक राज्य है। इंपॉर्टेंट है, ये टॉप फाइव की सूची को याद रखिएगा। ठीक है, अगर हम बात करें हमारे छत्तीसगढ़ में, हमारे छत्तीसगढ़ में 2019-20 की स्थिति में 16.7 लाख टन, ठीक है, 16.7 लाख टन दूध का उत्पादन हुआ था आपके 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार। इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है चारू जात्रा पर्व। चारू जात्रा पर्व, ये जो चारू जात्रा पर्व है ये मनाया जाता है बस्तर अंचल में, यानी कि बस्तर संभाग में। मुख्यतः आपका नारायणपुर, बीजापुर, बस्तर, कोंडागांव वाले क्षेत्र में ये चारू जात्रा पर्व मनाया जाता है। ये पर्व मनाया कब जाता है? ये पर्व मनाया जाता है फसल कटाई के बाद, यानी कि जो अभी खरीफ की फसल की जो कटाई हुई उसके बाद ये पर्व मनाया जाता है। इसमें ग्राम्य देवी की बलि ग्राम्य देवी को बलि अर्पित कर उसकी पूजा अर्चना की जाती है। जो गांव की जो देवी होती है उससे बलि दिया जाता है, बलि दिया जाता है मछली का, मुर्गा का, बतख का, उन्हें बकरे का बलि दिया जाता है और पूजा अर्चना की जाती है। इस दिन बनने वाला जो मुख्य व्यंजन है वो है आपका चाउर भाजा। चाउर भाजा जिसे बस्तरिया बिरयानी कहते हैं। ठीक है, चाउर भाजा जो कि बस्तरिया बिरयानी है, इस दिन मनाया जाता है। इस चारू जात्रा पर्व में पांच वर्ष से नीचे के बच्चे तथा महिलाओं को इस चारू जात्रा पर्व में शामिल होना वर्जित है। ठीक है, यानी कि महिलाएं और बच्चे इसमें शामिल नहीं होते। तो प्रश्न पूछा जाएगा, चारू जात्रा पर्व किस क्षेत्र में मनाया जाता है? बस्तर क्षेत्र में मनाया जाता है। चारू जात्रा पर्व कब मनाया जाता है? फसल कटाई के बाद मनाया जाता है। चारू या जात्रा पर्व में मनाया जाने वाला मुख्य व्यंजन कौन सा है? वो है आपका चाउर भाजा, जिसे बस्तरिया बिरयानी भी कहा जाता है। इस चारू जात्रा पर्व में महिलाओं और बच्चों का शामिल होना वर्जित है। ठीक है, इतने सारे फैक्ट याद रखना आपको चारू जात्रा पर्व से रिलेटेड। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रदेश में वेटलैंड को रामसर साइट्स में शामिल करने का प्रयास। हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ हमारे प्रदेश के कुछ आपके वेटलैंड्स है, यानी कि आर्द्र भूमि है, उसे रामसर साइट्स में शामिल किए जाने के प्रदेश सरकार प्रयास कर रही है। अब ये वेटलैंड साइट्स क्या होते हैं, देखिए वेटलैंड का मतलब होता है, नाम से स्पष्ट है, नम भूमि यानी कि आर्द्र भूमि, वैसी भूमि जहां पे पानी जो है, पानी से सरोवर हो, पानी से सरोवर हो यानी कि जलाशय हो गया, तालाब हो गया, दलदली भूमि हो गई, नम भूमि हो गई, आर्द्र भूमि, इसे कहा जाता है आपका वेटलैंड्स। ठीक है, अब ये वेटलैंड्स का कॉन्सेप्ट क्या है, देखिए ये जो आपका वेटलैंड्स है, वेटलैंड्स को रामसर स्थलों में की सूची में शामिल कराने का प्रयास कर रही है हमारी प्रदेश सरकार। अभी रामसर साइट्स क्या है? रामसर साइट्स ऐसे वेटलैंड्स है यानी कि ऐसे नम भूमि है जिन्हें अंतरराष्ट्रीय महत्व, जिन्हें अंतरराष्ट्रीय महत्व प्राप्त है। ठीक है, जिन्हें अंतरराष्ट्रीय महत्व प्राप्त है। वर्ष 1971 में ईरान के रामसर शहर में दुनिया भर की वेटलैंड्स के स्थायी उपयोग और संरक्षण के लिए यूनेस्को के नेतृत्व में एक अंतरराष्ट्रीय संधि की संधि की गई। दुनिया भर के करीब 2400 रामसर साइट्स घोषित किए गए हैं। एक प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि रामसर सम्मेलन कहां पर हुआ? यह हुआ आपके ईरान में। कब हुआ? वर्ष 1971 में। इसे भी आपको याद रखना है। रामसर सम्मेलन कब हुआ? ईरान में वर्ष 1971 में। और ये रामसर सम्मेलन किससे संबंधित है? रामसर सम्मेलन वेटलैंड्स यानी कि आर्द्र भूमि के संरक्षण से संबंधित है। यह भी प्रश्न आया हुआ है। ठीक है, ये जो आपका रामसर जो सब, जो आपका सम्मेलन है ये किससे संबंधित है? आपके वेटलैंड्स यानी कि आर्द्र भूमि के संरक्षण से संबंधित है आपका रामसर सम्मेलन। अभी वर्तमान में हमारे देश में टोटल रामसर स्थलों की संख्या है 75, टोटल 75 आपके रामसर स्थलों की संख्या है। हमारे छत्तीसगढ़ का कोई भी स्थल इन 75 की सूची में शामिल नहीं है। वर्तमान में हमारे प्रदेश का कोई भी स्थल जो है इन रामसर साइट्स की सूची में शामिल नहीं है। हमारे प्रदेश में, हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ स्थानों का चिन्हांकन किया गया है वेटलैंड्स के रूप में, यानी कि आपका आर्द्र भूमि के रूप में, जिसका प्रदेश सरकार प्रयास कर रही है कि इन स्थलों को रामसर साइट्स की सूची में शामिल किया जा सके। जैसे कि अचानक मार जो कि मुंगेली में है, आपका फुट फुटहा मुड़ा जलाशय जो कि धमतरी में है, गंगरेल जलाशय से लगा हुआ ही है। गिधवा परसदा, यहाँ पे प्रदेश का प्रथम पक्षी महोत्सव का भी आयोजन हुआ था, बेमेतरा। नगधा बेमेतरा, एरम शाही बेमेतरा, बेलौदी दुर्ग, यहां पर भी जो है आपके विदेशी पक्षियों का बसेरा रहता है। अचानकपुर दुर्ग, सांतरा दुर्ग, चीचा गांव दुर्ग, ये कुछ आपका स्थल है जिसे प्रदेश सरकार के द्वारा चिन्हांकित किया गया है रामसर साइट्स की सूची में शामिल किए जाने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक लैंड एडवेंचर अवार्ड 2022। ठीक है, देखिए लैंड एडवेंचर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है आपके नैना सिंह धाकड़ को। नैना सिंह धाकड़ जिसे छत्तीसगढ़ की माउंटेन गर्ल भी कहा जाता है, जो कि एक पर्वतारोही है। ठीक है, इन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा आपका पुरस्कार प्रदान किया गया है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक लैंड एडवेंचर अवार्ड। देखिए ये जो आपका तेंजेनिया नोर्गे, तेंजेनिया नोर्गे जो राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार है, इसकी अलग अलग कैटेगरी होती है, जैसे कि लैंड एडवेंचर, इसके अलावा आपका वाटर एडवेंचर, एक होता है आपका एयर एडवेंचर। तो इसकी जो है अलग अलग कैटेगरी होती है। तो इन कैटेगरी में लैंड एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है आपकी नैना सिंह धाकड़ को, ठीक है। नैना सिंह धाकड़ जो कि बस्तर जिले के एकटागुड़ा की निवासी है, ठीक। इन्हें सम्मान में स्मृति चिन्ह, प्रमाण पत्र समेत पंद्रह लाख रुपए का पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया गया है। पर्वतारोहण अभी तक जो है नैना सिंह धाकड़ के द्वारा जो मुख्य रूप से आपके माउंट एवरेस्ट जिसकी ऊंचाई अट्ठासी सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह मीटर है और माउंट लोत्से लोत्से जिसकी ऊंचाई 8516 मीटर है, इस पर जो है पर्वतारोहण किया गया है, ठीक है। इस इन इन पर्वतों पर चढ़ करके इन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के संदेश भी दिए हैं। नैना जो है आपके छत्तीसगढ़ की पहली बेटी है जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो याद रखिएगा, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक लैंड एडवेंचर अवार्ड से किन्हें सम्मानित किया गया है, तो वो है आपके नैना सिंह धाकड़। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अमेरिकी कीटभक्षी मांसाहारी पौधा। अभी हाल ही में गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान के जंगलों में एक पौधा पाया गया है बहुतायत में। ये जो पौधा है ये अमेरिका के कैरोलिना क्षेत्र में पाया जाता है। ये जो पौधा है ये नमी और आर्द्रता वाले स्थान में पाया जाता है और मुख्य रूप से ये केवल बारिश के समय ही ये पौधे देखे जाते हैं, ठीक है। बारिश के बाद ये पौधे जो है अपने आप मर जाते हैं, ठीक है। केवल बारिश के मौसम में ये जो पौधे हैं ये उगते हैं। इसका वास्तविक नाम है वीनस फ्लाई ट्रैप, ठीक है। वीनस फ्लाई ट्रैप नाम से ही स्पष्ट है, फ्लाई यानी कि जो छोटे छोटे जो उड़ने वाले कीड़े होते हैं उन्हें ट्रैप करना यानी कि पकड़ करके खा जाना, क्योंकि ये क्या है, कीटभक्षी है, मांसाहारी पौधा है। आप पहले स्कूल में पढ़े होंगे हिंदी, हिंदी मीडियम वाले घटपर्णी, घटपर्णी ये आप वर्ड सुने होंगे, यानी कि ऐसे पौधे जो कि कीड़ों को पकड़ करके उसका अवशोषण कर लेते हैं, ठीक है, उसे उ, उ, जो दूसरे की यानी कि कीड़ों पर निर्भर करते हैं, परभक्षी होते हैं, ठीक है, आपके मांसाहारी पौधे। इसका जो वानस्पतिक नाम है वो है आपके डायोनिया मसीपुला, डायोनिया मसीपुला इसका जो है वानस्पतिक नाम है। देखिए यह पौधा चींटी, मकड़ी सहित छोटे कीड़े मकोड़े को अपनी पत्तियों में जकड़ करके उसे चूस लेता है, ठीक है। तो ये है आपका पौधा। अगर आप देख रहे होंगे तो यहां पर आपके पत्ती का मुंह जो है कुछ कांटेदार है, इसके रेशाओं में फंस करके, इसके अंदर फंस करके जो है कीड़े रह जाते हैं और उस कीड़े को जो है पूरी तरीके से इनके द्वारा चूस लिया जाता है और उन कीड़ों की जिंदगी पर ही इन पौधों की जिंदगी निर्भर करती है। तो यह है आपके अमेरिकी कीटभक्षी मांसाहारी पौधे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मटपराई भित्ति शिल्पकला। मटपराई भित्ति शिल्पकला ये हाल ही में चर्चा में कब आया? इसका प्रदर्शनी किया गया था आपका राज्योत्सव के दौरान। देखिए, इस मटपरई भित्ति शिल्प कला के जो प्रसिद्ध शिल्पकार है वो है अभिषेक सपन। अभिषेक सपन जो है इसके प्रसिद्ध शिल्पकार है। ये जो आपका जो भित्ति शिल्पकला है ये है क्या, देखिए इसमें आपका मट मिट्टी यानी कि मिट्टी, परई कागज तथा खल्ली की लुगदी, इन सभी को इन सभी को जो है वस्तुओं को सड़ा करके बनाई जाती है ये भित्ति चित्रकला। यानी कि जो आपकी मिट्टी हो गई, इसके अलावा पराई कागज या खल्ली की जो लुगदी है उसे सड़ा करके दीवारों के ऊपर अलग अलग आकृतियां उकेरी जाती है। देखिए, छत्तीसगढ़ की सांस्कृतिक लोक नृत्य, लोक नृत्य, लोक कथा, लोक कहानी, लोक परंपरा, तीज त्योहार, पशु पक्षी, देवी देवताओं की जो कृति है, कृति अपनी कल्पनाशीलता से बना, ये जो है बना रहे हैं। कौन? अभिषेक सपन। देखिए, ये जो आपका जो मठ परई भित्ति शिल्प है ये अभी विलुप्त हो चुका है, पूरी तरीके से विलुप्त हो चुका है, ठीक है, वर्तमान में जो है विलुप्त हो चुका है। देखिए, तो लुगदी से जो आपका बनता है आपका मटेरियल, उसे दीवार के ऊपर चिपका करके अलग अलग आकृतियां उकेरी जाती है। ये एक तरीके से पुतले के टाइप आपको दिख रहे होंगे जो कि दीवारों के ऊपर बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये है आपके मठ परई भित्ति शिल्पकला, जिसके प्रसिद्ध शिल्पकार कौन है? आपके अभिषेक सपन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है पक्षी सर्वेक्षण 2022। अभी हाल ही में कांगेर घाटी नेशनल पार्क बस्तर में जो है पक्षी सर्वेक्षण का आयोजन हुआ। ये आयोजन तीन दिवसीय था जो कि 25 से लेकर के 27 नवंबर 2022 तक चला। आपके लिए केवल ये डेट ही इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। 11 राज्यों के छप्पन पक्षी विशेषज्ञ इसमें शामिल हुए। प्रदेश में लगभग आपका 167 पक्षियों की प्रजातियों की जानकारी हासिल हुई इस सर्वेक्षण में। देखिए, वैसे तो ये जो सर्वेक्षण है, इस ऐसा दावा किया गया कि इस सर्वेक्षण में 11 राज्यों के छप्पन पक्षी विशेषज्ञ शामिल हुए, लेकिन बाद में न्यूज में एक ये भी खबर सुनने के लिए आया कि इसमें जो शामिल थे आपके जितने भी विशेषज्ञ, वो एक्चुअल में विशेषज्ञ थे ही नहीं, वो केवल घूमने के लिए आए हुए थे आपके कांगेर घाटी नेशनल पार्क में, ठीक है। ऐसे काफी कंट्रोवर्सी भरा रहा ये आपका पक्षी सर्वेक्षण। इसमें केवल आपको डेट याद रखना है कि पक्षी सर्वेक्षण 2022 का आयोजन कांगेर घाटी नेशनल पार्क में हुआ। किस डेट में हुआ? नवंबर के महीने में 25 से लेकर 27 नवंबर के मध्य आपके इस पक्षी सर्वेक्षण का आयोजन किया गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है नरसिंह गंगा गुफा। नरसिंह गंगा गुफा जो कि कोरबा जिले के चैतमा में स्थित है। कोरबा जिले के चैतमा के पलमा पहाड़ी में मौजूद है आपका नरसिंह गंगा गुफा। ये गुफा है, ये गुफा भगवान नरसिंह को समर्पित है। भगवान नरसिंह की गुफा मानी जाती है। इस गुफा में एक शिवलिंग भी है, ठीक है। यहां पर एक झरना है जिसका नाम है आपका नरसिंह गंगा। इस आपके नरसिंह गंगा गुफा में कार्तिक पूर्णिमा के दिन मेले का आयोजन भी होता है। देखिए, जो नरसिंह गंगा गुफा है ये एक्चुअली में है क्या? नरसिंह गंगा गुफा के समीप मौजूद है आपका एक, एक प्राकृतिक झरना।
ऐसा मान्यता है कि इस झरने में, इस झरने में नहाने से पहले थोड़ा सा चावल और कुछ सिक्के के साथ, सिक्के को उस झरने में अर्पित करके उसके नीचे नहाया जाता है। ऐसा यहाँ पे मान्यता प्रचलित है कि जिस व्यक्ति का मन साफ है उसके ऊपर झरने का पानी गिरता है और जिस व्यक्ति के मन में पाप है उस व्यक्ति का, उस व्यक्ति के ऊपर झरने का पानी गिरता ही नहीं। ऐसा यहाँ पे स्थानीय स्तर पर मान्यता प्रचलित है। यानी कि अगर किसी व्यक्ति के मन में पाप होगा तो उस व्यक्ति के ऊपर जो है झरने का पानी नहीं गिरेगा। तो यह है आपका चैतमा कोरबा में स्थित पलमा पहाड़ी पर मौजूद है आपका भगवान नरसिंह को समर्पित नरसिंह गंगा गुफा। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि नरसिंह गंगा गुफा किस स्थान पर है, तो यह है आपके पलमा पहाड़ कोरबा चैतमा में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हाइड्रो ऊर्जा भंडारण परियोजना। हाइड्रो ऊर्जा भंडारण परियोजना जो कि केंद्र सरकार की परियोजना है। इस केंद्र सरकार की देखिए एक्चुअली में क्या है, जो आपके हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, जो जल विद्युत गृह है, ये विद्युत का उत्पादन करते हैं, लेकिन इनके द्वारा जो उत्पादित जो विद्युत है, जो इलेक्ट्रिसिटी है, उसे स्टोर करने के लिए, ठीक है, क्या इसके लिए भंडारण की परियोजना है आपका हाइड्रो ऊर्जा भंडारण परियोजना। ठीक है, इस केंद्र सरकार की हाइड्रो ऊर्जा भंडारण परियोजना में प्रदेश के पांच पंप हाइड्रो पावर जो है स्टोरेज यहां पे चयनित किए गए हैं। कौन कौन से है? एक है आपके हसदेव बांगो पंप स्टोरेज कोरबा, यानी कि हसदेव बांगो डैम। दूसरा है Raini pump storage project Jashpur, एक है आपका दांगरी पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट जशपुर, एक है सीकासार पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट गरियाबंद और एक है आपका कोटपल्ली पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट बलरामपुर। ठीक है, प्रश्न पूछा जाए केंद्र सरकार की हाइड्रो ऊर्जा भंडारण परियोजना के तहत प्रदेश के कितने स्थानों पर हाइड्रो पावर स्टोरेज प्रस्तावित है, तो कितने स्थान पर? पांच। इंडिविजुअल प्रश्न पूछा जाएगा कि Raini pump storage project project किस जिले से संबंधित है? जशपुर से। दांगरी पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट किस जिले से संबंधित है? जशपुर से। ठीक है, कोटपल्ली पंप स्टोरेज प्रोजेक्ट कहां से संबंधित है? बलरामपुर से। हसदेव बांगो और सीकासार से तो आप पहले से ही परिचित है। ठीक है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है देश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट, ये स्थापित किया जा रहा है राजनांदगांव जिले के डोंगरगांव में। डोंगरगांव में लगभग 500 एकड़ क्षेत्र में 120 मेगावाट क्षमता का देश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज, ध्यान दीजिएगा स्टोरेज यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी उसे स्टोर करके रखने के लिए देश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट स्थापित किया जा रहा है। इस प्लांट से उत्पादित होने वाली बिजली को छत्तीसगढ़ राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड खरीदेगी और आसपास के स्थानीय गांवों में उसे वितरित करेगी। ठीक है, तो ये भी याद रखना, देश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी स्टोरेज प्लांट कहां पे स्थापित किया जा रहा है? ये स्थापित किया जा रहा है आपके राजनांदगांव में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ की पांच उन्नत फसलें, आगे पीछे हो गया शायद। छत्तीसगढ़ की पांच उन्नत फसलें, अभी हाल ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा हमारे प्रदेश के पांच उन्नत फसलों का लोकार्पण किया गया। एक है आपका कुसुम, जिसका नाम है आपका सीजी कुसुम टू।
एक है अलसी, अलसी के फसल का नाम है वर्षा अलसी टू। एक है गेहूं जिसका नाम है विद्या, ठीक है, जो उन्नत फसल है उसका नाम क्या है? विद्या। धनिया जिसका नाम है छत्तीसगढ़ रायगढ़ धनिया थ्री। एक है हल्दी जिसका नाम है छत्तीसगढ़ रायगढ़ हल्दी थ्री। नाम याद रख लीजिए क्योंकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इसका लोकार्पण किया गया है, ठीक है। वर्षा अलसी, विद्या, छत्तीसगढ़ रायगढ़ धनिया, छत्तीसगढ़ रायगढ़ हल्दी, थोड़ा सा इनका नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए गोपाष्टमी पर्व। गोपाष्टमी पर्व क्या है? देखिए इस गोपाष्टमी पर्व का आयोजन कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को, यानी कि दीपावली के आठ दिन बाद गोपाष्टमी पर्व मनाया जाता है यादव समुदाय के द्वारा, ठीक है। यादव समुदाय के द्वारा एक मातर तिहार मनाया जाता है और मातर तिहार के अतिरिक्त आपके गोपाष्टमी पर्व भी, भी मनाया जाता है आपकी यादव समुदाय के द्वारा। इस गोपाष्टमी पर्व के दौरान राउत नाचा किया जाता है। इस दिन गाय और भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि गोपाष्टमी पर्व का आयोजन किस तिथि को होता है? नाम से स्पष्ट है, गोपाष्टमी, ठीक है, गोपाष्टमी यानी कि आपका अष्टमी। तो कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को यानी कि दीपावली के आठवें दिन गोपाष्टमी पर्व का आयोजन होता है, यादव समुदाय के द्वारा मनाया जाता है। इस दिन राउत नाचा किया जाता है, गाय और भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का सबसे बड़ा राउत नाचा महोत्सव, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। अभी हाल ही में प्रदेश का पैंतालीसवां, सबसे पहले तो ये नंबर याद रखिएगा, प्रदेश का पैंतालीसवां राउत नाचा महोत्सव का आयोजन हुआ। प्रश्न पूछा जाएगा, हाल ही में प्रदेश के बिलासपुर में आयोजित हुए राउत नाचा महोत्सव का कौन सा संस्करण था? वो था पैंतालीसवां संस्करण, ठीक है। पैंतालीसवां राउत नाचा महोत्सव का आयोजन हुआ। यह आयोजन कहाँ होता है? बिलासपुर में। इसकी शुरुआत हुई थी आपके वर्ष 1978 से, आया हुआ प्रश्न है। बिलासपुर में, बिलासपुर में जो आपके प्रदेश का सबसे बड़ा राउत नाचा महोत्सव का आयोजन होता है, इसकी शुरुआत कब से हुई थी? वर्ष 1978 से। यह प्रश्न आया हुआ है। प्रश्न पूछा जाता है कि प्रदेश का सबसे बड़ा राउत नाचा महोत्सव का आयोजन कहां पर होता है? बिलासपुर में होता है, ठीक है। बिलासपुर में लाल बहादुर शास्त्री स्कूल मैदान में इस राउत नाचा महोत्सव का आयोजन होता है। इस साल यानी कि पैंतालीसवें राउत नाचा महोत्सव की जो विजेता टीम रही वो रही आपकी परसदा। पहले नंबर पर परसदा रही, दूसरे नंबर पर आपका तारबहार और लटुआ, तीसरे नंबर पर सिमगा, खमतराई और भरनी। आपको बस पहला याद रखना है, ठीक है। ये जो परसदा है ये पिछले तीन चार सालों से लगातार राउत नाचा महोत्सव में आपका विजेता टीम रह रहा है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है Siyan helpline number. Siyan helpline number केवल नाम थोड़ा सा, थो, केवल नंबर थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा क्योंकि काफी हाईलाइट में था। One double five three two six, इसके अलावा टोल फ्री नंबर भी है one eight double zero two double three eight nine eight nine. प्रदेश सरकार के द्वारा सियान, दिव्यांग और तृतीय लिंग यानी कि थर्ड जेंडर के लोगों के लिए जो है प्रदेश सरकार के द्वारा हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। एक है one double five three two six, एक है one eight double zero two double three eight nine eight nine, ये नंबर याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका डांड पानी वृहद जल परियोजना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो डांड पानी वृहद जल परियोजना है इसकी घोषणा प्रदेश सरकार के द्वारा की गई थी और साथ ही साथ इसका जो आपका प्रदर्शनी है राज्योत्सव में इसकी प्रदर्शनी भी लगाई गई थी। ये प्रस्तावित है आपके ईब नदी पे। पहला प्रश्न तो यही पूछा जाएगा कि डांड पानी वृहद जल परियोजना ये किस नदी में प्रस्तावित है? ईब नदी में प्रस्तावित है। किस जिले में प्रस्तावित है? जशपुर जिले के कुनकुरी ब्लॉक में ये प्रस्तावित है। इस ये जो आपका बांध है, ये जो आपके डांड पानी जो जलाशय बनाया जाएगा ये 1800 मीटर लंबा और 35.71 यानी कि 35.71 मीटर ऊंचा होगा। साथ ही साथ इस डांड पानी वृहद जल परियोजना में 5 मेगावाट विद्युत उत्पादन भी प्रस्तावित है। तो ये याद रखिएगा कि डांड पानी वृहद जल परियोजना किस जिले से संबंधित है? जशपुर जिले के कुनकुरी ब्लॉक से संबंधित है, जो कि ईब नदी के ऊपर निर्मित है। नेक्स्ट, कुछ पुस्तकें। हाल ही में 28 नवंबर जो 28 नवंबर 2022 को हमारे प्रदेश में जो है आपका राज छत्तीसगढ़ राज राजभाषा दिवस मनाया गया। इस छत्तीसगढ़ राजभाषा दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा कुछ साहित्यकारों को सम्मानित, टोटल 13 साहित्यकारों को सम्मानित किया गया और साथ ही साथ कुछ पुस्तकों का विमोचन भी हुआ। जैसे कि मेह मेहतर्रू मधुकर, जो ये मेहतर्रू मधुकर, इनकी पुस्तक गुरतुर भाखा, डॉक्टर सुरेश कुमार शर्मा इनकी पुस्तक वाल्मीकि रामायण, सुखदेव सिंह अहिलेश्वर इनकी पुस्तक बंगस्य छंद अंजोर, तेजपाल सोनी इनकी पुस्तक श्रीमद् भागवत गीता, सुमन लाल ध्रुव इनकी पुस्तक गावला सिर सिरजाबो, राजेंद्र प्रसाद सिन्हा इनकी पुस्तक अमरैया हे मन भावन, कमलेश प्रसाद शर्मा बाबू इनकी पुस्तक कुटिस बंदरा जझरज जझरग जझरग, ये पुस्तक इसका विमोचन किया गया मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। पुस्तकों से प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है, जो पुस्तकों के नवीन नवीन पुस्तकों का जो विमोचन होता है उससे प्रश्न बनते हैं, तो थोड़ा सा इनका नाम याद रख लीजिएगा कि कौन से पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। तो ये पुस्तकों की सूची को थोड़ा सा याद कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, पहले ही इस पर हम डिस्कस कर चुके हैं लास्ट मंथ के भी लेक्चर में, इसको मैंने पूरा डिटेल बताया था कि इस साल जो है आपके प्रदेश का 23वां राज्योत्सव मनाया गया और ये तीसरा राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव था। राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन 1 से लेकर के 3 नवंबर के मध्य हुआ, साइंस कॉलेज मैदान रायपुर में हुआ, जिसमें आपके दो श्रेणियों में ये नृत्य हुआ। एक था आपका फसल कटाई श्रेणी, दूसरा था विवाह संस्कार। फसल कटाई श्रेणी में जो है आपके प्रथम स्थान पर रहा छत्तीसगढ़ और आपके विवाह संस्कार में रहा सिक्किम। छत्तीसगढ़ के कर्मा नृत्य को प्रथम पुरस्कार 5 लाख रुपए मिला और सिक्किम के तमांग सेलो नृत्य को 5 लाख रुपए मिला। द्वितीय स्थान पर आपके फसल कटाई श्रेणी में रहा उड़ीसा, जिसके ढेसना नृत्य को जो है आपको द्वितीय पुरस्कार प्रदान किया गया। उड़ीसा के घुड़का नृत्य को, ये आपको लास्ट मंथ में नहीं बताया था शायद, घुड़का नृत्य को ये पुरस्कार प्रदान किया गया सेकंड।
थर्ड तृतीय पुरस्कार दो लाख रुपए ये प्रदान किया गया हिमाचल प्रदेश के गद्दी नृत्य को फसल कटाई की श्रेणी में, जबकि झारखंड के दमनच नृत्य को जो है विवाह संस्कार श्रेणी में यह पुरस्कार प्रदान किया गया। इसमें जो है दस देश के टीम, दस विदेशी देशों के टीम भी इसमें शामिल हुए थे। दस विदेशी आपकी टीम कौन कौन से थे? एक था आपका मोजाम्बिक, टोंगो, मंगोलिया, रूस, Maldives, Indonesia, Serbia, New Zealand, Egypt और रवांडा, यहाँ के कलाकार इसमें शामिल हुए थे। ठीक है, प्रदेश का चौथा लक्ष्मण झूला, देखिए हाल ही में प्रदेश का चौथा लक्ष्मण झूला ये प्रस्तावित किया गया है आपके शिवनाथ नदी के ऊपर। किसके ऊपर? शिवनाथ नदी के ऊपर। अगर हम बात करें हमारे प्रदेश के किस किस स्थान पर लक्ष्मण झूला बना हुआ है, एक है आपका महादेव घाट रायपुर, ठीक है, कहां पर? महादेव घाट रायपुर में एक लक्ष्मण झूला है। राजिम में एक लक्ष्मण झूला बनाया गया है सेकंड नंबर का। इसके अलावा खारून नदी पर पाटन के आ, आपका ठकुराइन टोला में एक और लक्ष्मण झूला बना है जो कि तीसरे नंबर का है। और चौथे नंबर का जो लक्ष्मण झूला है ये ये बनाया जा रहा है आपके शिवनाथ नदी के ऊपर, ठीक है, आपके मरमरा तट, मरमरा तट पर राज्य के चौथे लक्ष्मण झूली का निर्माण होगा। तो ये सब याद रख लीजिएगा। पहला महादेव घाट रायपुर, दूसरा राजिम, तीसरा आपका खारून नदी के ऊपर ठकुराइन टोला में, और एक चौथा बन रहा है आपके मरमरा तट में शिवनाथ नदी के ऊपर। विविध थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, थोड़ा देख लीजिएगा इसे। विविध में देखिए यहाँ पर जो है आपके नीलगाय प्रजनन केंद्र, नीलगाय प्रजनन केंद्र ये कहाँ पर है पूछा जाए तो ध्यान दीजिएगा, ये मौजूद है आपके कांगेर घाटी नेशनल पार्क बस्तर में। एक है नीलगाय एवं चित्तल पार्क जो कि मौजूद है रामानुजगंज बलरामपुर में, और ये है नीलगाय प्रजनन केंद्र जो कि मौजूद है आपके कांगेर घाटी नेशनल पार्क में। नेक्स्ट देखिए, भारतीय शतरंज टीम की कोच, हाल ही में हमारे प्रदेश की किरण अग्रवाल जी को भारतीय टीम शतरंज भारतीय शतरंज टीम का कोच नियुक्त किया गया है। ये जो आपकी किरण अग्रवाल जी है ये कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ चेस चैंपियनशिप जो कि श्रीलंका में आयोजित होने वाला है, वहां पर जो है भारतीय टीम का ये प्रतिनिधित्व करेगी। नेक्स्ट है प्रदेश का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज। प्रदेश का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज है आपका चंदूलाल चंद्राकर मेडिकल कॉलेज जो कि दुर्ग जिले में स्थित है। दुर्ग जिले का चंदूलाल चंद्राकर मेडिकल कॉलेज प्रदेश का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज होगा। देखिए अगर हम बात करें हमारे प्रदेश के अन्य मेडिकल कॉलेज में 180 सीट, 150 सीट, 100 सीट ऐसे है, लेकिन ये जो चंदूलाल चंद्राकर मेडिकल कॉलेज है इसमें टोटल आपके 200 सीट है, ठीक है, टोटल 200 सीट है। ये इंपॉर्टेंट ऐसे भी याद रख लेना। देखिए बीएनसी मिल जो आपका बंगाल नागपुर कॉटन मिल है ये बंद हो चुका था राजनांदगांव जिले में। यहां पर जो है आपके टोटल तीन मिल मजदूर आंदोलन भी हुए थे, काफी समय से बंद पड़ा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की तरफ घोषणा किया गया कि इस बीएनसी मिल के स्थान पर जूट उद्योग स्थापित किया जाएगा। तो ये सारे फैक्ट याद रखना नवंबर मंथ से रिलेटेड। तो आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।